तेरा जून की इश्रिदान में आपसे कोई सोगाता है, परमात्मा कहता है कि शान्ती की शक्ती के साधनों त्वारा विश्व को शान्त बनाने वाले रुहानी शसस्त्रधारी भवा शांती की शक्ती का साधन है शुब संकल्प तो silence की शक्ती जो है शांती की शक्ती है मन में कम thoughts हो यह नहीं कि आप मुझ से शांत हैं लेकिन मन बहुत चंचल हो रहा है यह नहीं मन में thoughts कम हो और quality के thoughts हो जैसे शुब संकल्प, शुब भावना शांती की शक्ती का साधन है शुब संकल्प शुब भावना और नेनो की भाशा है जैसे मुख की भाशा द्वारा बाप का वा रचना का परेचे देते हो मुख से हम पताते हैं परमात्मा का ग्यान बताते हैं प्रमात्व कौन है जोती बिंदू मैं भी आत्म जोती बिंदू है ऐसे शांती की शक्ती के आधार पर नैनो की भाशा से नैनो द्वारा बाप का अनुभव करा सकते हो अगर आपके नैनो में क्रोध है आपके नैनो में डाउट है आपके नैनो में judgment है और विप्रती तो आप उनको शांति नहीं करा सकते हो ऐसे शांति की शक्ति के आधार पर नैनो की भाषा से नैनो द्वारा बाप का अनुभव करा सकते हो स्थूल सेवा के साधनों से जादा silence की शक्ति अतीशरेश्ट है स्थूल जो सेवा के साधन है जैसे कि ये mobile phone बे एक सेवा के साधन है laptop भी में एक सेवा के साधन है light भी सेवा के साधन है इनसे हम शांति नहीं दे सकते किजी को इनको हम इस्तमाल करके message औरों तक पहुचा सकते हैं लेकिन thoughts अगर मेरे peaceful नहीं होंगे तो फिर कोई फाइदा नहीं होगा रोहानी सेना का यही विशेश शस्त्र है कौनसी शांति की शक्ती है हमारे अंदर किते प्योर शुब भावना शुब कामने वाले संकल्प है औरों के प्रती चाहिए कोई विक्ती दे अभीमान में आकर के अंकार में आकर के भी गलत कर्म कर रहा हमारे प्रती लेकिन हमारे अंदर उसके प्रती क्या होना चीए क्योंकि कौन देख रहा है बाबा इस शस्त्र द्वारा शांत विश्व को शांत बना सकते हो उम्शंति